दिर्मला सितारमन जी बार बार देश के भारत के व्यापारियों से पूछ रही हैं कि आप यहां इन्वेस्ट क्यों नहीं करते हैं पर इस वीडियो में भी तीन जूट बोले गए पहला जूट उन्होंने कहा कि उन्होंने पियलाई दिया मैनुफैक्चरर्स को जैसा मैंने बताया WTO के रूल्स सिरफ भारत में सिरफ असेंबलिंग के उपर पियलाई दे सकते हैं ना कि मैनुफैक्चरिंग के उपर दूसरा जूट उन्होंने कहा देश में लगातार FDI बढ़ रही है देश में FDI 2004 से लेकर 2014 के बीच 2.4% थी जबकि आज ये आंकड़ा 1.72% है जो फोरें डिरेक्ट इन्वेस्मेंट है वो वैसे भी फोरें कंपनीज बैक्ड होती है और फोरें कंपनीज अपना प्रॉफिट देश से ले जाती है तो भारत में कोई Capital Generation नहीं होता तीसरा जूट उन्होंने बोला कि Corporate Tax उन्होंने कम कर दिया ये बात सच है पर ये Corporate Tax सिरफ 0.1% व्या पारियों के उपर देश में लागू होता है हालत ये हो चुकी है कि बीते 10 वर्ष में 16 लाख भारतिये अपनी नागरिकता छोड़कर देश से जा चुके है हालत ये हो चुकी है कि 23,000 High Network Individuals अपना बिजनस बंद करकर देश छोड़कर जा चुके है